आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everybody, choose the option which best expresses the meaning of the idiom or phrase given below. Phrase है हमारा let sleeping dogs lie. Options है हमारे टू गेट समवन ड्रंक, मतलब किसी को ड्रंक बना देना। Second option a fair competition where no side has an advantage, एक फेयर कंपटीशन जहाँ पे किसी भी साइड के पास कोई एडवांटेज नहीं है, दोनों पार्टीज के पास कोई एडवांटेज नहीं है, ठीक है। To make a dog to sleep, मतलब कि एक, अ, डॉग को जो है सोने के लिए एक्शंस लेना। And fourth option is to avoid restarting a conflict, मतलब कि किसी कॉन्फ्लिक्ट को फिर से रीस्टार्ट करने के लिए, फिर से पैदा करने का अवॉइड करना। तो ये जो हमारा फ्रेज है लेट sleeping dogs lie, इसका मतलब होता है to avoid restarting a conflict, which is our fourth option. Okay, it means to avoid interfering in a situation that is currently causing no problems but may well do so as a result of such interference. मतलब कि कोई कॉन्फ्लिक्ट है, कोई इशू है, कोई सिचुएशन है जो अब एग्जिस्ट नहीं कर रही है, ठीक है, लेकिन अगर आप उसको रीस्टार्ट कर रहे हो, मतलब कि उस सिचुएशन में फिर से इंटरफेयर कर रहे हो, तो वो जो प्रॉब्लम्स है फिर से बढ़ने लगेंगी, ठीक है। आपके इंटरफेरेंस की वजह से अननेसेसरी रिस्क और डेंजर जो है वो पैदा हो जाएगा। तो जब हम इसको अवॉइड करना चाहते हैं तब हम यूज़ करते हैं let sleeping dogs lie. Right, so it means to ignore a problem because trying to deal with it could cause an even more difficult situation. मतलब कि जो सिचुएशन जैसी अब है उसको वैसा ही रहने दो, आपके इंटरफेरेंस से जो है, आपके डिस्टर्बेंस से जो है वो और भी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक बन जाएगी, ठीक। For example, Kavita knew she should report the accident but decided to let sleeping dogs lie. ठीक है, कविता को पता था कि वो जो एक्सीडेंट हुआ है उसको रिपोर्ट करना चाहिए, बट उसने डिसाइड किया to let sleeping dogs lie, मतलब कि कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो जाए, कोई प्रॉब्लम और ज़्यादा ना खड़ी हो जाए, इसलिए उसने उसको अवॉइड किया। So I hope this meaning is clear. Fourth option यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।